नमस्कार साथियों, Suryanagari Unique Law Classes के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर उर्मिला राठी आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। बात करें आज AIBE के एग्जाम की, कि AIBE के एग्जाम को निकालने का एक Trick बताती हूँ कि कैसे आप AIBE के एग्जाम को निकाल सकते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ ही आपको ये बताऊंगी कि कौन से बैरेक्ट आप लेके जा सकते हैं, कौन से नहीं लेके जा सकते हैं। ठीक है, और वैसे इसको निकालना बहुत ईजी है, ये कोई बहुत बड़ी बला नहीं है, करना तो ओपन बुक ही है और आपको सिर्फ पास होने से मतलब है ना, ऐसा थोड़ी फर्स्ट सेकंड थर्ड आना है, मेरिट लिस्ट में आना है, वो तो आपको करना नहीं है। ठीक है, तो जो लोग जुडिशरी की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए तो बहुत ज़्यादा ईजी है, लेकिन जो जुडिशरी की प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं उनको एक काम तो करना पड़ेगा। मान लीजिए क्वेश्चन आया एग्जाम के अंदर कि कौन जो है पब्लिक न्यूसेंस को स्टॉप कर सकता है, यानी लोक न्यूसेंस को रोक सकता है। अब जब आपको ये पता ही नहीं उस सेक्शन कौन सा है तो आप ढूंढोगे क्या वहां पर? तो जो डायरेक्ट सेक्शन बेस है वो तो आप अच्छे से ढूंढ लोगे, लेकिन जो कंसेप्ट बेस है वो कैसे ढूंढोगे? तो कोशिश करें कि एक बार बैठकर जितने भी आपका सब्जेक्ट है, कितने इजी इजी सब्जेक्ट है, देखो आपका कॉन्स्टिट्यूशन है आपका बहुत इजी है, और कॉन्स्टिट्यूशन तो वैसे भी देखो आपका आप कर ही नहीं सकते। क्यों नहीं कर सकते पता आपको? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन का बैरेक्ट लेके जाओगे, कॉन्स्टिट्यूशन के बैरेक्ट में मुश्किल से 10 में से आपको 3 सवाल मिलेंगे, सिर्फ 3। क्यों? क्योंकि आर्टिकल बेस्ड 3 क्वेश्चन ही आएंगे, मोस्ट ऑफ केस लॉज आए थे या कंसेप्ट आता है वो बैरेक्ट में होता नहीं है। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशन तो आपको अपने दिमाग से ही करना है। ठीक है, और नेगेटिव मार्किंग नहीं है। ipc आपका पूरा बैरेक्ट से हो जाएगा, crpc हो जाएगा, सीपीसी हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको फायदा क्या है, एक बार रीडिंग कर लो। तो इसलिए मैं कह रही हूँ कि जुडिशरी वाले जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए तो इजी है, उन्होंने रीडिंग कर लिया। जो फर्स्ट टाइम दे रहा है वो जनरल बैठ के रीडिंग करो, तो जब वहां पे आपको आएंगे तो आपको हेल्प हो जाएगी। फिर आता है एविडेंस एक्ट होता है। अब इसमें एक और फायदा है कि आपके आसपास जो बैठे ना वो भी आपकी मदद कर देते हैं, यानी पास करना आसान है। लाने कितने नंबर है आपको, तो पासिंग मार्क्स लाने हैं, ठीक है, आप ला सकते हो। उसके बाद आता है आपका आर्बिट्रेशन, ये तो वो छोटा सा है, अल्टरनेटिव डिस्प्यूट है ना, ये भी आपका कोई काम का नहीं है। अगर इसमें सिर्फ आर्बिट्रेशन एक्ट से क्वेश्चन आता है तो आपको बेनिफिट मिलेगा, पर एडीआर से पूछेंगे तो सीपीसी सेक्शन 89 आ जाएगा, और केस लॉ पूछेंगे तो आप कुछ नहीं कर सकते। तो ये है ना आर्बिट्रेशन का जो एक्ट है वो छोटा सा है, उसको पढ़ना, और उसमें भी बड़ी अच्छी बात है, वो एक्ट बड़ा है, आपको सिर्फ सेक्शन नंबर 1 से लगा के आप 43 पढ़ लेना बस, ताकि आपके 4 में से 2 सवाल 100% सही हो जाएंगे। रीडिंग के हुए तो सीधा खोलना ही रहेगा वहाँ पे आपको। फिर आता है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ये फैमिली लॉ, फैमिली लॉ भी आधा डायरेक्ट होता है आधा बिना डायरेक्ट होता है, तो इसमें भी अगर आपके 8 सवाल है तो आपके 4 ही सही होंगे, क्योंकि जो आपके ये बोलते हैं ना फैमिली लॉ में मुस्लिम लॉ, उसकी तो कोई डायरेक्ट होती नहीं है, वो तो एक बुक होती है, कमेंट्री होती है, वो तो ले जाना अलाउ ही नहीं है, तो ये तो चले गए आपके। हिंदू लॉ का डायरेक्ट ले जाना, उसमें 4 एक्ट होते हैं, हिंदू मैरिज एक्ट होगा आपका, उसके अंदर हिंदू सक्सेशन एक्ट होगा, हिंदू अडॉप्शन एक्ट होगा, हिंदू आपके क्या बोलते हैं माइनॉरिटी एक्ट होगा। तो इनमें से आपको बेनिफिट दे देगा, बाकी आपको तुक्के मारना है, तुक्के कैसे मारना है अभी वो भी सिखाऊंगी मैं आपको, ठीक है। उसके बाद पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन 4 साल पूरा दिमाग से करना है, क्योंकि इसकी कोई बुक होती नहीं है, डायरेक्ट होता ही नहीं है, बुक होगी एंट्री अलाउ नहीं है, डायरेक्ट इसका होता ही नहीं है, ठीक है। तो देखो इसका कोई आपके पास मटेरियल नहीं है, ये ऊपर वाले का भी कोई मटेरियल नहीं है, सिर्फ आर्बिट्रेशन एक्ट है। फिर आपके पास एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ, अब बताओ इन्होंने कहा बैरेक ले आना, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ की बैरेक थोड़ी आती है, ये तो अनकोडिफाइड लॉ है और इसमें भी बुक आती है, बुक ले जाना आपको अलाउ ही नहीं है। तो एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ मिलता जुलता है, किसके जैसे मिलता जुलता है, आ, क्या बोलते हैं इसके कॉन्स्टिट्यूशन। इसमें काम करो, नेचुरल जस्टिस पढ़ लो, है ना, कोई भी पर्सन अपने ही मैटर में जज नहीं बन सकता है, है ना, दूसरे पक्ष को भी सुनो, है ना, अपॉर्चुनिटी फॉर हियरिंग, तो ये पढ़ लो आप, है ना, ऑडी अल्टरम पार्टरम, एक तो ये टॉपिक पढ़ लो, उसमें से एक जो रिट्स होती है, पांच रिट, पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव रिट पे जुड़ा हुआ है, वो रिट पढ़ लो, तो दो आंसर सही हो जाएंगे। बाकी के जो है वो तुक्के मारने हैं, लोकायुक्त, लोकपाल, एम्बुड्समैन, ये याद भी नहीं होता, तो तीन में से दो सवाल तो आपके रिट से, रिट और उसके नेचुरल जस्टिस आ जाएंगे। फिर आता है प्रोफेशनल एथिक्स ऑफ केस, हाँ इसमें बैरेक्ट मिल जाएगा, ये ले लो, चार में से चार नंबर मिल जाएंगे, बैरेक्ट में जो लिखा उसी में से आएगा, तो ये छोटा सा एक्ट आता है पतला सा, वो ले लेना। फिर कंपनी लॉ, इसका बैरेक्ट लेके क्या करोगे, दो नंबर के लिए इतना टाइम वेस्ट क्यों करोगे, इससे अच्छा दोनों में सी भर देना या बी भर देना या ए भर देना, बट कंपनी लॉ के लिए बिना मतलब का पैसे भी वेस्ट मत करो, इतना बड़ा बैरेक्ट मत खरीदो, ठीक है। फिर आता है एनवायरमेंटल लॉ, ये भी दो नंबर का आता है, इसके लिए ले लो क्योंकि छोटा सा आता है और इस सेक्शन बेस आएगा तो फायदा होगा। कंसेप्ट बेस एमसी मेहता जी का केस आएगा, आंसर लिख देना एमसी मेहता, एक तो आपका पक्का सवाल सही हो जाएगा। उसके बाद आता है आपके पास साइबर लॉ, इसका बैरेक्ट आप लेकर जाओ, दो में से दो नंबर मिल जाएंगे क्योंकि अलग से कुछ नहीं आएगा, जो आएगा सेक्शन से ही आएगा, तो ये आपको बेनिफिट देगा। फिर आता है लेबर इंडस्ट्रियल लॉ, चार नंबर का, बाप रे इतना बड़ा एक्ट है, इतना, इतने सारे लेबर लॉ, इतने सारे लेबर लॉ है, आपकी जगह मैं हूँ तो मैं तो चारों में एक ऑप्शन भर के आऊंगी, इतना बड़ी किताब लेके जाऊंगी ना तो मुझे पढ़ने से मतलब, क्योंकि ना तो आपको नेट देना है ना आपको सेट देना है, तो क्यों टाइम वेस्ट करना है, इससे अच्छा इग्नोर, चारों में अपना एक ऑप्शन टिका हो, या तो ए ए ए या बी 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 या सी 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 या डी डी डी, चार में से एक तो पक्का सही होगा ही होगा, और किस्मत अच्छी हो तो दो सही हो जाएंगे आपके। फिर आता law of tort including motor vehicle act, consumer protection, इन दोनों के एक्ट ले लो, ये छोटे छोटे एक्ट है, ये दोनों ले लो क्योंकि पांच नंबर है अपने पास, क्योंकि लॉ ऑफ टॉर्ट तो वैसे भी बैरेक्ट आती नहीं है, लेकिन अभी कानून प्रकाश एक बैरेक्ट निकाले वो ले लेना, क्योंकि बैरेक्ट लेने से फायदा ना भाई, कुछ ऐसे ना नाम दे देना उन्होंने बैरेक्ट का, तो वहां पे आपके दो तीन सवाल सही हो जाएंगे। आर के बांगिया की किताब मत ले जाना, बैरेक्ट जैसी ही किताबें आने लगे थे तो उनको कहना बैरेक्ट पतली सी आती है, और मेरे पास एक पब्लिकेशन की है, अभी तो मेरे पास नहीं है, मैं फोटो खींच के आपको शेयर करूंगी, वो ले लो। उसमें से टॉट के आपके टॉट के कितने पांच में से ना दो तीन साल टॉट के आएंगे और दो मोटर व्हीकल के आएंगे, एक कंज्यूमर प्रोटेक्शन का आएगा, तो ये पूरा सही हो जाएगा, और वो पतली सी किताब है आपकी, ठीक है। उसके बाद आती है लॉ रिलेटेड टैक्सेशन, चार के चार सवाल टैक्सेशन के, तुक्का मारना है अपन को, नहीं पढ़ना है ना वहां किताबें ढूंढनी है, कुछ नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद law of contract, S R A, हाँ ये सब ले जाना, कॉन्ट्रैक्ट ले जाओ, एस आर ए ले जाओ, एन आई एक्ट ले जाओ, और इसमें आपको सारे के सारे क्वेश्चन जो है बैरेक्ट से मिलेंगे अदर देन कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट में आपको क्रॉस ऑफर पूछ लिया तो गड़बड़ हो जाएगी, वो आपको नॉर्मल आते हैं, इन्विटेशन टू ऑफर पूछ लिया तो वैसे नॉर्मली आप लोग कर सकते हो, कोई इशू आएगा नहीं, ठीक है। पर ये इनके सारे बैरेक्ट ले जाना क्योंकि आपको आठ नंबर अच्छे से दिला देगा। फिर आता है लैंड एक्विजिशन एक्ट, दो नंबर का है, ले लेना, पतला सा एक्ट है, दो में से दो नंबर तो आएंगे कम से कम आपके। फिर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ, तुक्का मार दो, क्योंकि देखो ट्रेडमार्क, पेटेंट है ना, कॉपीराइट, तीन तो ये लो, फिर उसके बाद बाकी सारा का सारा थ्योरी है, थ्योरी का कोई लेना देना ही नहीं है। इससे अच्छा या तो पतली सी बुक आती है, थ्री इन वन आती है किसी बैरक में तो, तो ले लेना, नहीं आती तो छोड़ दो, ठीक है, दो में तुक्का मार देंगे। तो ये आया सबके सौ सवाल। जहां पे आपको हंड्रेड परसेंट बैरक, क्योंकि कम बैरक ले जाओगे तो वो सारे बैरक से कर लो और बाकी सब में तुक्का मार दो। जैसे कि मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था कि इसको पास करना इतना आसान है कि ये लोग कहते हैं all of the above, all of the above कर लो, लेकिन अब इन्होंने वो ट्रेंड चेंज कर दिया। स्टार्टिंग में तो ऑल ऑफ द अबव था, अब उन्होंने ट्रेंड चेंज कर दिया। तो जहां ऑल ऑफ द अबव दिखे तो पहली प्रायोरिटी ऑल ऑफ द अबव को दे देना, और जहां ऑल ऑफ द ना दिखे, जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल सौ में से आपने ढूंढ ढूंढा के करते करते आपके साठ सवाल पूरे हो गए, किसी के सिक्सटी भी नहीं होंगे, बट मान लीजिए आपके सिक्सटी पूरे हो गए, कई लोगों के नहीं होते क्योंकि जो बिल्कुल ही नहीं पढ़ रहे हैं, जिन्हें कभी लॉ भी ढंग से नहीं किए, तो उनके लिए तो बहुत हैट्रिक हो जाता है, ठीक है। लेकिन जिन्होंने कर लिया तो क्या करना अपने का, सिक्सटी सवाल अगर आपके कंप्लीट हो गए, क्वेश्चन आपने ढूंढ ढूंढा के कर लिए, तो बाकी फोर्टी का फिर एक काम करना पड़ेगा, ऑल ऑफ द वो है तो पहले of the all of the वो, और नहीं है तो बाकी फोर्टी में एक ही ऑप्शन रखना, या तो ए या बी या सी या डी, तो उसमें से आपके फिर से क्वेश्चन सही हो जाएंगे। अगर आपने A B C D A B C D A B C D किया तो है जो वो भी चले जाएंगे, क्योंकि आपको सिर्फ पास होना है, सिर्फ पास होना है, और पास होने का सिर्फ यही टेक्निक है, और रटने की जरूरत नहीं, सिर्फ रीडिंग करनी है, सिर्फ रीडिंग करनी है, क्योंकि आपको जो डायरेक्ट आपको लेके जा रहे हो साथ में, उसके लिए खुद को अवेयर होना तो जरूरी है, कानून है क्या, क्योंकि मैंने देखा है कई ऐसे लोग हैं तो दो दो बार में पास नहीं कर पा रहे, तीन तीन बार लग जाता है, ऐसे कैसे हो सकता है, मैं तो मान ही नहीं सकती। तो कम से कम पाँच दिन तो बैठ के सिर्फ रीडिंग कर लो, उस कानून के बारे में जानकारी ले लो, इतना तो कर ही सकते हो, नहीं कर सकते हो। मेरे लिए तो प्लस पॉइंट ये था टू थाउजेंड एट का एल एल बी है मेरा, तो दो हज़ार आठ का था, तो जैसे हमारा एल एल बी कंप्लीट हुआ, हमने रजिस्ट्रेशन कराया और देन दो हज़ार नौ में स्टार्ट हुआ, तो जरूरत नहीं पड़ी, होती तो भी हंड्रेड परसेंट फर्स्ट अटेम्प्ट में निकाल लेती, क्योंकि इतना तो सब कुछ आता है। मुझे आज भी याद है जब मैंने डी सी एल एल और डी सी एल एफ से किया, तो डी सी एल एल के अंदर, क्योंकि अपन तो वो बच्चे नवंबर से पढ़ने वाले, तो L L B L L M ऐसे ही पढ़ी, तो डी सी एल एल में मैंने देखा मेरे आगे एक स्टूडेंट था, वो ऐसे अपना टी शर्ट सही कर रहा था और यहाँ पे उसके पासबुक थी। मैंने कहा ऐसा भी होता है, क्योंकि हुआ क्या कि एल एल बी में एग्जाम होता था तो हमारा गर्ल्स कॉलेज आता था, मतलब वैसे पढ़ते तो हम कॉलेज में गर्ल्स और बॉयज साथ में तो को था हमारा, लेकिन एग्जाम हमारे गर्ल्स कॉलेज में होते थे, तो टेंशन नहीं, सब लड़कियां लड़कियां, और लड़कियां आपको पता है इतनी नकलची नहीं होती है, होगी थोड़ी बहुत, पर इतनी नहीं होती है ना, तो कभी पता नहीं चला। फिर एल एल एम के एग्जाम में भी इन्होंने एक अच्छा काम किया हमारे साथ कि लड़कियों का रूम पूरा अलग, लड़कों का अलग, तो फिर हमें कभी फर्क नहीं पड़ा। D C L L, D C L F से नंबर ऑफ स्टूडेंट कम होते हैं और वो सब एक ही में बैठे, और मैंने कहा ये क्या, यहाँ तो बड़ी खतरनाक स्थिति है, ऐसा भी होता है क्या, तो हो जाता है। फिर पांचवें छठे पेपर में मेरी बहुत भयंकर, मेरे घर में कोई बहुत बड़ा इंसिडेंट हो गया था और मेरी बहुत भयंकर तबीयत खराब हो गई, मुझे लगा मुझे पेपर भी नहीं देना, क्योंकि कई बार बड़े बड़े हादसे आपके जीवन हिला के रख देते हैं। लेकिन उस सिक्स्थ पेपर में उन सब ने मेरी मदद की, पता है क्यों हुआ यूं कि मैं तो डी सी एल एल में भी पढ़ के गई, पढ़ के गई, तो अब उनके पास पासबुक तो है पर उनको यही नहीं पता कौन सा क्वेश्चन है। तो मैं उनको बताती थी ये छोटा नंबर क्वेश्चन है। तो क्लास के लोगों को एक सरप्राइज ये था कि ये लड़की डीसीएल में भी पढ़ के आती है और इसको ये भी पता है कि कौन सा क्वेश्चन है। मतलब मैं उनको ढूंढ के देती थी कि ये सवाल आया करो, और मैं मेरे बिना देखा देख देखती क्योंकि मुझे तो याद था। तो वो उन सबके लिए ये अचीवमेंट था कि यार कितनी गजब की लड़की है, डीसीएलएल भी इतना डिटेल कौन पढ़ के आता है। तो सिक्स पेपर ने मैं आज भी उन सबके आभारी हूँ कि मेरे को तो एग्जाम ही नहीं देना था, बहुत प्रॉब्लम हो गई थी जीवन में, लेकिन उन्होंने इतनी मदद की कि मेरा सिक्स पेपर उन्होंने दिलाया कि नहीं। वो इतने अच्छे हैं, पहले मैडम क्वेश्चन सवाल करेगी फिर हम करेंगे, इतना सपोर्ट था उन लोगों का। तो इसलिए कोई इशू होता नहीं है आपको, कम से कम पढ़ के तो जाओ, आपको पता तो होना चाहिए कि सवाल कौन सा है। किताब तो आप लेकर आ गए लेकिन वही नहीं पता आपको। तो मैं भी हंसी उन पे, मैं कि आप ले आए, नकल भी कर ली, पर ये अक्ल तो लगाते कि क्वेश्चन नंबर कौन सा, आप तो ढूंढ रहे हो क्वेश्चन नंबर कौन सा, सवाल कहाँ है। मतलब ऐसे महान आत्माएं भी होती है संसार में। तो आप महान आत्मा बनने से पहले एक बार ये जो छोटा सा सिलेबस है, उन्नीस एक्ट है, जिसमें से मैंने आपको दो तीन तो पूरे छुड़ा देख, देखना ही नहीं है अपन को। तो बच्चे आपके घूम फिर के आपके पास अठारह एक्ट है, अगर अठारह या सत्रह को भी ढंग से कर लोगे तो भी आपका क्लियर हो जाएगा। और रटना भी नहीं है, सिर्फ रीडिंग करनी है, देखना है कि भाई है क्या, ताकि वहां पे टाइम बच सके और फटाफट फटाफट उसको कर सके। अब आता है बैरेक्ट, कौन से बैरेक्ट लेके जा सकते हैं। देखिए वहाँ पे देखो जनरली पहले तो हम कुछ भी उठा के ले जाते थे, क्योंकि अपन जुडिशरी वाले बच्चे हैं तो हमारे बैरेक में तो बहुत सारी चीज़ें लिखी भी होती हैं, है ना, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम कुछ भी ले जा सकते हैं। लेकिन धीरे धीरे जो है बार काउंसिल स्ट्रिक्ट होती जा रही है। अब स्ट्रिक्टनेस के साथ उन्होंने क्या कर दिया कि भाई अब आप ऐसा कोई बैरेक नहीं लेकर आओगे जिसमें कमेंट्री है या फिर जिसमें पेन से कुछ लिखा हुआ है, क्योंकि जरूरी भी था समय के साथ। इस एग्जाम का मतलब क्या है, बार काउंसिल को पैसा कमाना नहीं था, इसका ऑब्जेक्ट था कि हम अच्छे एडवोकेट्स को लेकर आए। सही बात है, भीड़ बढ़ेगी तो भीड़ बढ़ने से वैल्यू कम होती किसी भी चीज़ की, तो उन्होंने उस वैल्यू को बनाए रखने के लिए इस एग्जाम को लेकर आए। तो उसमें भी तभी तो आपको दो बार, तीन बार, चार बार लग जाता है। कई बार मेरे पास भी कॉल आता है, मैम इसकी कोचिंग कराते हो क्या ए आई बी की? मैंने कहा नहीं भाई मैं तो ए आई बी की कोचिंग नहीं कराती ना, तो इतना समय होता है और इसमें क्या है कोचिंग करना है, तो ओपन बुक है, ठीक है। तो उसलिए उन्होंने चेंज कर दिया। अब इसमें अब ये आता है कि मान लीजिए आप एक ऐसे सेंटर पे जा रहे हैं जहाँ चेक नहीं हो रहा है, तो वहाँ तो आप कुछ भी उठा के ले जाइए, लेकिन जहाँ सेंटर पे चेक हो रहा है, अगर उन्होंने चेक कर लिया और फिर आपका अगर वहाँ पे लिखा हुआ मिल गया तो वो बाहर रखवा देंगे, तो आपके पास हो या ना हो वो दोनों खराब हो जाएंगे। इससे अच्छा है कि आप सेपरेटली परचेज करें, क्योंकि ये एग्जाम निकालोगे तभी तो वकील बनोगे, नहीं तो कहाँ से बनोगे। और जब आपको कुछ पाना है तो पैसे खर्च करने पड़ेंगे। तो इससे अच्छा पूरा एक नया सेट ही आप खरीद लीजिए और उसी को लेके जाइए, ना तो सामने वाले को तकलीफ ना आपको तकलीफ। तो कमेंट वाले मत ले जाइए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बैरेक्ट हैं जिसके नीचे सौ टिप्पणी लिखी होती है, कमेंट लिखे होते हैं, वो मत लीजिए, आप सिर्फ बैरेक्ट ले जाइए। आप हिंदी मीडियम में तो डिग्लोट सब कंपनी में मिलते हैं, आप डिग्लोट ले लीजिए, एक तरफ हिंदी एक तरफ इंग्लिश, और इंग्लिश मीडियम के तो आपके सबसे बेस्ट है यूनिवर्सल के ले लीजिए, इससे बेस्ट कुछ हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये एग्जाम निकलना बहुत जरूरी है। क्यों जरूरी है मैं बताती हूँ। यदि आपको गुजरात जुडिशरी का एग्जाम देना है तो वहाँ पर रजिस्ट्रेशन मस्ट है, ठीक है, नंबर वन।
दूसरा, ये एग्जाम निकालना क्यों जरूरी है कि पहले अटेम्प्ट में अगर जज बन गए तो दुनिया का सबसे बड़ा अचीवमेंट, नहीं बने तो, तो ये आपकी काउंटिंग खराब होती जाएगी। आप जितना डिले करोगे उतने आपकी जो प्रैक्टिस की नंबर है वो कम होते जाएंगे। नहीं तो आज मेरा देखो 2008 का एलएलबी पास आउट है और 2008 में ही मैंने रजिस्ट्रेशन करा लिया, तो आज कहने को मेरे पास 14 साल की वकालत है, मैं कोर्ट भी जाती हूँ, तो मैं कह तो सकती हूँ 14 साल हो गए, मैं सीनियर, थोड़े दिन बाद मैं सीनियर एडवोकेट में आने शुरू हो जाऊंगी। आपने क्या किया, एलएलबी कर ली, 3-3 साल हो गए, 4-4 साल हो गए, रजिस्ट्रेशन ही नहीं करा रहे हो। भैया कहने को हम एक वकील है वो तो बनो, इसलिए ये मैंडेटरी है। और अब ये पास कर लो, क्योंकि धीरे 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 जो है बार काउंसिल इसमें चेंज करेगी और आने वाले दिनों में देखना इसको भी टफ एग्जाम बनाएगी। और बनाएगी क्यों, ताकि आप पढ़ के आ सको। तो अभी अपॉर्चुनिटी से अपॉर्चुनिटी को मत छोड़ो और तुरंत प्रभाव से इसको निकालो और कोशिश करो 10 दिन बाद ही आपका एग्जाम है तो आप अच्छे से इसकी प्रिपरेशन करो। और याद रखना, जहाँ कुछ नहीं आए सारे ऑप्शन में एक ही लिखना है, तो ए या बी या सी या डी, ए बी सी डी में टिका क्या जाना, ठीक है। चलिए, मैं इस, इसकी AIBE की कोचिंग नहीं कराती हूँ, मेरे पास इसका कोई नोट्स अवेलेबल नहीं है, कोई तरह की गाइड अवेलेबल नहीं है। तो इस तीन से रिलेटेड कोचिंग इसकी AIBE के लिए, इसके नोट्स के लिए, बैरेक्ट के लिए मुझे कॉल नहीं करे। सॉरी समाम चाहती हूँ, लेकिन फिर आप परेशान हो जाओगे, मैं भी परेशान हो जाऊंगी, इसकी कोचिंग नहीं कराती मैं, ठीक है। चलिए, आज के लिए धन्यवाद।